हे गाईस वेलकम डू सक्सस दिलिप में दिलिप कुमार स्वागत है आपका इस वीडियो में तो दोस्तों बहुत बड़ी खुस कबरी आप सभी केंडिडेट के लिए आई वो सी यल में पर्मानेट जॉब्स की भरती आ चुकी है अच्छी खासी वेकंसी जे सेलरी बंपर मिलने वाली आप सबको काफी सारे स्टुडेंट जो बात करते हैं आई वो सी यल में पर्मानेट जॉब्स की वेकंसी नहीं आती है सुरू से यहन तक वीडियोज को पूरा देखेगा ताकि आपकी सारी जो क्लेरिफिकेशन है वो समझ आने वाली है स्टार्ट करते हैं वीडियोज को इससे पहले रिक्वेस्टेड होगी चैनल पे आप पहली बार विजिट कर रहे हैं प्लीज डू सब्सक्राइब एंड हिट दे बेल अकें ताकि इसी तरह लेटेस्ट गवर्मेंट जॉप्स के बेट आपको बराबर मिलती रहें तो गाइस यही ऑफिसेल नोटिफिकेशन जो की रिलीज की गई है इंडियन ओयल कॉर्परेशन यह पाइपलाइन डिविजन है और पाइपलाइन डिविजन यहां पर सबसे ज़्यादा सेलरी प्रोवाइड करने वाली डिविजन है हलांकि रिफाइनरी डिविजन में भी पैसा देता है बट कॉंपेर पाइपलाइन डिविजन में ज़्यादा पैसा आप सब के लिए तो that is great opportunity है starting में सबकी सलरी सेम होती है लेकिन promotion बहुत ही highly होता है काफी सारा सुविधा आपको दी जाएगी देख सकते हैं कल रात ये वीडियो मतलब ये notification आगए थी तो रात में वीडियो बनाना possible नहीं था actually इसलिए सुवा आ रही वीडियो 18 फरवरी 2022 तक इसकी last date रखी गई है और online form की हम यहाँ पर detail में discuss करने वाले है चले देखते हैं कौन-कौन से ये सारे आपकी reason है ये state है हर एक state में vacances आउट की गई है अपनी category wise देख सकते हैं हर एक state से आपको मिल जाएगी बिहार में मिल जाएगी अब यह नहीं एक एक वेस्ट बंगाल में दो जगा है फिर देख सकते हैं यह अलग-अलग नेमो पोस्ट है कौन-कौन सी पोस्ट जैसे की टीय हो गया यह सारी पोस्ट है जैसे operator electrical mechanical यह सारी पोस्ट है आउट की गई तो अपने state में देख लेना आपका में कितना है और सबसे ज़्यादा पोस्ट में बात करूँ तो लगवा अंदर परदेश में आपको मिल जाती है तो देख सकते हैं एक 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 पोस्ट पर अपने पने category wise देख लेना general में निकाली गई आपकी पोस्ट में अगर vacances भी ना क यह हो तो जरूर अप्लाइ करें बहुत ही अच्छी खासी वेकंसी है यहाँ पर नीचे आपको और मिल जाएगी वेकंसी ओडिसा में अधरवाइस यहाँ पर जारकंड में तमिल लाडू में सभी जगा यहाँ पर state wise आप चेक कर लें अब बात करते हैं इसमें age limit क्या होगी apply करने के लिए so all candidates 18 साल से लेकर 26 साल के student is pump को fill कर सकते हैं then age relaxation मिलेगी आपको 24 दनवरी 2022 को आपकी age count की जागी htac वालों को 5 year and obc वालों को 3 years की age relaxation मिलेगी चल अब discuss करते हैं कौन-कौन सी post यहाँ पर आप देख सकते हैं engineering assistant जो ea vacancy है वो engineering assistant है for mechanical grade 4 में तो इसमें mechanical 3 year की diploma या फिर आपने 2 year की lateral entry ITI कर रखा है minimum 2 year duration आप बिल्कुल apply कर सकते हैं that is great opportunity ध्यान रखना फ्रेसर के लिए वेकंसी है तो ITI प्लस डिप्लोमा mechanical engineering या फिर ऑटो मोबाइल में आप अप्लाय कर सकते हैं minimum 55% marks आपके पास होनी चाहिए next आपके पास electrical में तो आपने डिप्लोमा या फिर 2 year ITI प्लस डिप्लोमा किया हुआ है electrical में या फिर electronics यानि की त्रिपली भी apply कर सकते हो next वेकंसी है ग्रेट 4 engineering assistant की वेकंसी है TNI में जहाँ पर डिप्लोमा होनी चाहिए then अगर आपने ITI after 1 year की duration डिप्लोमा कर रहा है जैसे electronic communication engineering electronic telecommunication communication radio communication control engineering instrumentation process control engineering या फिर electronics बिल्कुल eligible नेक्स वेकंसी है ग्रेट 4 में engineering assistant यहाँ पर भी 10 पास ITI या फिर डिप्लोमा प्लस डिप्लोमा कर रहे हो वेरिवेंट 1 year chemical mechanical automobile electronic यह सारे सारे branches वाले apply कर सकते हो next post आप सब के लिए TA तो TA यहाँ पर बिल्कुल फ्रेसर ITI वाले apply कर सकते हैं आपने डिप्लोमा किया है नहीं किया उससे कोई भी फरक नहीं पड़ता है तो देख सकते हैं जो TA यहाँ कि technical attendant की post है metric pass होनी चाहिए यानि कि 10th pass ITI होनी चाहिए government recognized इंसुट से कहीं से भी किया और रिकोगनाइस इंसुट से होनी चाहिए अपने पास NCVT SCVT सभी apply कर सकते हैं तो जैसे कि ट्रेड में बात करूँ electronic mechanic fitter हो गया instrument mechanic, instrument mechanic chemical plant में machinist grinder हो गया देर आपको यहाँ पर जो मेकेनिक का operator electronics टर्नर, wireman, draftman, mechanical और मेकेनिक इंडस्ट्रियल, electronics, information technology, SNV में और यहाँ पार देख सकते हैं mechanic यानि की refrigeration, air conditioning तो RNAC वाले बिल्कुल apply कर सकते हैं mechanic diesel की vacancy है तो यह सारे ट्रेड रे आईटिया वालों के लिए बिल्कुल फ्रेसर apply कर सकते हैं कोई भी experience नहीं नहीं डिप्लोमा मांगी गई है और यहाँ पर mechanical में apply करना चाहते है डिप्लोमा लेवल में तो आईटिया प्लस lateral entry की हो apply कर सकते हो तो technical attendant की जितनी भी सारी पोस्ट है कौन-कौन सी पोस्ट है अब technical attendant जैसे यह टीये तो technical attendant for ITA टीये टीये तो यह आईटिया वालों के लिए समझ चुके हो गए यह सारी पोस्टे पर आप बिल्कुल apply कर सकते हो तो that is great opportunity salary आपको मिलने वाली है पचीस हजार से ले कर 78,000 के बीच में तो काफी highly salary आपको मिलने वाली है जितने भी candidates form को fill करना चाहते हैं जरूर reply करे cut off date totally 24 जनवरी 2022 रखी गई है application fee यहाँ पर आपका होने वाला है जो की मातर 100 रुपे पर general OBC AWS वाल जितने भी STST candidate है इंसके लिए कोई भी application fee charge नहीं लगने वाला है फी आपक selection processor की में बात करूं सभी selection process आपकी जोगी return test and skill test के जरीए आपके लिए जाएगी then यहाँ पर physical test भी आपका होने वाला है तो यह सारी चीजें qualify आपको करनी होगी क्या syllabus and exam pattern होगा सारी चीजें में आपके लिए आपके discuss करने वाला हूं तो वीडियो छोड़के कहीं जाने की दिक्कत नहीं है return test यहाँ पर modify यहाँ पर रह गई कि कब तक होने की संभावना तो 27 March 2022 को आपको यहाँ पर return test रखी गई है देखे mcqy question पूछा जागा 100 question आपके रहने वाले हैं each of others देन आपको यहाँ पर देख सकते है 75 question जो आपका discipline से सिर्फ पूछा जागा 25 question रहेगा general aptitude रहेगा reasoning general English numerical aptitude and general knowledge यानि कि 75 question सिर्फ आपका जो पूछा जाएगा वो सिर्फ किया पूछा जाएगा objective सिर्फ आपका branch से related for diploma के लिए मैं बता रहा हूँ same आपका यही चीज राइटी में भी लागा हुगा जिसमें से 75 question आपका trade से related पूछा जागा 25 question पूछा जागा general aptitude reasoning और general English numerical aptitude and general knowledge जिसके लिए आपको 90 minute का time आपको इसमें दिया जाएगा तो that is great opportunity इसी बात नहीं अपने trade से related जो पढ़ाई कर चुका है जो master trade में वो अराम से इस exam को qualify कर सकता है आई वो CL में पर्मानेट जॉब ले सकता है अगर यह क्या पढ़ना चाहिए किस तरह से तयारी होगी इसकी मैं totally study material देने की provide करूँगा जिसको भी study material चाहिए comment फॉर्म गो फॉर्म कियाने की फॉर्म सब दिया होगा जिसमें से request करना होगा फॉर्म के लिए तो हमारे द्वारा आप फॉर्म फिल करवा सकते हैं तो जितने भी candidate eligible हैं जरूर फॉर्म फिल करें फॉर्म 18 फरवरी तक यह चलने वाली है फॉर्म की videos आपको जरूर मिल लगी जरूर बताइएगा यूश्फुल लगी हो फ्लीज लाइक सेरे और सबस्क्राब करें चले मिल दे नेक्स वीडियो में तब तक लिए से कोई भी doubt हो बेज़िज़ा कमेंट कर सकते हैं आपकी totally help की जाएगी